नमस्कार दोस्तों हिमाचल प्रदेश के बेहत खूब सुरत हिली स्टेशन धरमशाला, मकलाइट, गंज, डलहाउजी और खजिहार को यदि आप घुमना चाहते हैं तो आज बाइटी भारत पर 15 दिसंबर 2024 के वलिगिटी के साथ 4 night 5 days का मैं जबरदस टूर पैकेज लाइव कर रहा हूँ खूबसुरत ये हिली स्टेशन है, एक बार अगर आप पहुँच गए तो आप एक्चोल सीजर लैंड को बिल्कुल भी भूल जाएंगे सबसे पहले इस टूर पैकेज की मैं आपको कॉस्ट बताने वाला हूँ और होटल के बाद भी बताऊंगा, इंक्लूजन बताऊंगा, एक्स्क्लूजन बताऊंगा और उसके बाद आपको लेकर के चलूँगा डेवाइस आइटनरी पर लेकिन दोस्तों अगर आप इसे बुक करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में मैंने इस ट्रेवल कंपनी का नंबर दे दिया है जी एस्टी रेजिस्टर डिल्ली के बहुत पुरानी ट्रेवल कंपनी है जो कई सालों से आपको हिमाचर प्रदेश के बेहस सस्ते ट्रेवल पैकेज प्रवाइड कर रही है दोस्तो सबसे पहले टूर पैकेज के कॉस्ट है मात्र 11,200 रुपे के अंदर 6-7 एडल्स जा सकते हैं ये है कॉस्ट पर परसन के साब से अगर आपके गुरुप में 4 लोग हैं तो कॉस्ट है 12,500 रुपे और अगर आपके गुरुप में 2 लोग हैं तो कॉस्ट आएगी 15,500 रुपे पर परसन दोस्तो धरमशाला के अंदर 5 होटल अरिका अतिती 7 सी धरमशाला होटल या इससे सिमिलर दिया जा रहा है डलहुजी के अंदर डलहुजी पैलेस होटल, होटल, शुकंत, होटल, आशिया या ना इससे सिमिलर दिया जा रहा है पैकेज इंक्लूजन में 2-night accommodation in धरमशाला, 2-night accommodation in डलहुजी, welcome drink on arrival for morning tea for breakfast for dinner रहने वाले हैं पिक अप एंड ड्रॉप रहेगा दिल्ली से all transfer and sizing by रहेगा by swift desire या innova cab के द्वारा रहेगा और टोल टेक्स, parking charges, driver charges, fuel cost सब कुछ इस पैकेज की cost में included है दोस्तो पैकेज की cost में क्या क्या excluded है नीचे आप screen को post करके पढ़ सकते हैं आईए दोस्तो अब बात कर लेते हैं, makloid, ganj और धरमशाला और इस दलहुजी के troop package के पूरी detail आइटनरी के बारे में दिल्ली से निकलेंगे आप day 1 पर धरमशाला के लिए by private cab जिसमें आपकी innova भी रह सकती है, जिसमें आपकी desire भी रह सकती है आपको airport या railway station से pickup किया जाएगा और धरमशाला के लिए आप proceed करेंगे धरमशाला city है Indian state of हिमाचल परदेश की जो surrounded है देवदार के forest से यह edge of हिमालिया से कोने पर बसा हुआ है, hillside city है, home है दलाई लामा का और तिबतन government यहाँ से रन करती है दथेक्चिंग चोलिंग टेंपलेक complex यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर आपको कई manuscript देखने को मिलेगी जो आपको बुद्ध धर्म का और अच्छा ग्यान प्रवाइड करेगी, there after checking to the hotel overnight stay रहेगा आपका hotel के अंदर डिनर करने के बार डे टू पर आप निकलेंगे धरमशाला से मकलाइड गंच के लिए वापस आएंगे धरमशाला वेक अप इन दा माइसमराइजिंग वीव आप माउंटेन ओल एक्रॉस है, ब्रेकफास करिये, निकल जाये, विजिट करिये मकलाइड गंच को दा सबर्व है और धरमशाला इन कांगरा डिस्तिक है उप माचल परदेश में इसे लिटिल हासा और धासा के नाम से भी जाना जाता है, लार्ज पॉपुलेशन यहाँ पर तिब्बतन रहती है, दा तिब्बतन गॉर्मेंट का यहाँ पर हेड़कॉइटर देखने को मिलेगा, मकलाइड गंच के अंदर, एक्स्प्लोर करिए लोकल स्मॉल बाजार वेर देखने को मिलेगी, आपके वुडन हिल्स के अंदर, वाटर फास देखने को मिलेगी, इस विचल विलेट्स देखने को मिलेगा, चेक इन करिए डलहाँजी के होटल में, रेस्ट ए लीजर के लिए फ्री है, हैव डिनर करिए, ओवरनाइट इस्टे करिए अपने देखने को मिलेगा, इंटरस्टिंग प्लेस, यहाँ पर आपके अपने होटल में, तो इस तरह से आपका फुल डे का कजिहार का ट्रिप यहाँ पर कम्प्लीट हो जाता है, देफाई पर आप निकलेंगे डलहाँजी से दिल्ली के लिए, ब्रेक फास करिए, चेक आउट कर सकते हैं, इंक्लूसन देख सकते हैं, और एक्स्क्लूसन भी देख सकते हैं, तो जैसे मैंने आपको पहले बताया, इस टूर पैकेज को बुक करवाने के वीडियो के टाइटल और डिस्क्रिप्शन में, ट्रेवल कंपनी का नमबर दे दिया है, तुरन जाए कॉल करिए, सा तके नमस्कार दोस्तों चें, हिंजे भारत बनी रहे है, वाईटी भारत पर धन्यवाद